नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Goal Indian Army में। दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देंगे कि फीमेल कैंडिडेट्स BSF को कैसे Join कर सकती हैं, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है और इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं BSF के बारे में कि BSF क्या होता है। दोस्तों, BSF का पूरा नाम बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, जो कि एक पैरामिलिट्री फोर्स है और यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। BSF की स्थापना सन 1965 में की गई थी। इसका मेन कार्य शत्रु सेना की घुसपैठ और सीमा उल्लंघन से अपने देश की सीमा को सुरक्षित बनाना है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। तो अब बात करते हैं BSF में पोस्ट के बारे में। इसमें पोस्ट ग्रुप के अकॉर्डिंग होती हैं, जैसे ग्रुप बी, ग्रुप सी और ग्रुप डी। इनमें constable, head constable, sub inspector और असिस्टेंट कमांडेंट आदि के पदों पर ज्वाइनिंग होती है। तो इस वीडियो में हम कांस्टेबल के बारे में आपको बताएंगे कि फीमेल कैंडिडेट्स BSF में कांस्टेबल के पद पर कैसे Join हो सकती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो इसमें आप टेंथ पास होने चाहिए और आपके टेंथ में चाहे कितने ही नंबर क्यों ना हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसकी वैकेंसी समय-समय पर निकलती रहती हैं। इसमें आपकी एज 18 से 23 साल के बीच होनी चाहिए और इसमें कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन भी है। ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन है और एससी एसटी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन मिलता है। इसमें आपकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए और एससी एसटी और ओबीसी कैंडिडेट्स की हाइट 155 सेंटीमीटर मांगी जाती है और अगर आप पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हो तो आपकी हाइट 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ये था इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो अब बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। इसमें सबसे पहले आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। इसमें आपकी हाइट और वेट मापा जाएगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपके सभी एजुकेशन सर्टिफिकेट और ओरिजिनल आईडी को दिखाना होता है। इन सभी प्रोसेस के बाद आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाता है, जिसमें आपको 1600 मीटर दौड़ साढ़े आठ मिनट में लगानी होती है और फिर 9 फीट की लॉन्ग जंप लगानी होती है। इसके लिए आपको 3 चांस मिलते हैं और फिर आपको हाई जंप लगानी होती है 3 फीट की, इसके लिए भी आपको 3 चांस मिलते हैं। आपके फिजिकल टेस्ट के बाद आपको रिटर्न के लिए बुलाया जाता है और रिटर्न में पास होने के बाद आपका मेडिकल होता है और मेडिकल टेस्ट क्लियर हो जाने के बाद मेरिट लिस्ट लगती है, जिसके आधार पर आपको ज्वाइनिंग दे दी जाती है और आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है। तो ये था BSF में कांस्टेबल पद के लिए full selection process only female candidates के लिए। दोस्तों, हमें आशा है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।